नमस्कार दोस्तों, winter में मतलब कि ठंडी की सीज़न में कमर दर्द क्यों बढ़ जाता है? <clears throat> दोस्तों इसके तीन सबसे मेन रीज़न है। सबसे पहला तो जैसे जैसे winter आगे बढ़ता है, टेम्परेचर कम होता जाता है, वैसे ही हमारे जो मसल्स होते हैं, पैरास्पाइनल मसल, कमर के स्नायु जो होते हैं, वो स्टिफ हो होते जाते हैं, वो जकड़ जाते हैं। आपको ऐसा लगता है कि हमें चलने में ऐसा लग रहा है कि आगे नहीं झुक पा रहे, पीछे नहीं हो पा रहे, एकदम स्टिफनेस, कई बार रोबोट जैसी फीलिंग आती है। तो ये स्टिफनेस के कारण कमर दर्द बढ़ जाता है। दूसरा, जैसे जैसे टेम्परेचर कम होता है, वैसे winter में हमने देखा है कि हमारी खुद की भी फिजिकल एक्टिविटी कम हो जाती है। हम स्पोर्ट्स खेलना कम करते हैं, दौड़ना चलना ये सब कम होता जाता है। तो ये एक्टिविटी जैसे जैसे कम होती जाती है, वैसे ही फ्लेक्सिबिलिटी हमारे बॉडी की, हमारे जॉइंट्स की, हमारे मसल्स की ये कम होती जाती है। <coughs> सॉरी, एक लचकता जो होती है वो कम होती है, उसके कारण कमर दर्द बढ़ सकता है। और तीसरा, winter में हमारा हाइड्रेशन मतलब कि पानी का जो इंटेक है वो कम रहता है। वाटर इंटेक कम होने के कारण जो दो रीढ़ की हड्डी के बीच में जो गादी होती है, जो डिस्क होती है, इसमें भी वाटर कंटेंट कम हो जाता है। इसके कारण क्या होता है कि हम जब भी चलते हैं, दौड़ते कूदते कुछ भी करते हैं, तो ये जो शॉक एब्जॉर्बिंग कैपेसिटी होती है ये गादी की, वो कम हो जाती है winter में, और उसके कारण भी कमर दर्द बढ़ सकता है। तो ये तीन मेन रीज़न है कि जिसके कारण आपको winter में कमर दर्द बढ़ सकता है।